और इसका पूरा पूरा लाभ उठाएं। तो चर्चा का जो विषय है, हर मन में एक मंथरा बैठी है, हर मन में एक मंथरा बैठी है। रामचरितमानस की यह चर्चा है। तो यह मंथरा कौन थी, मंथरा ने क्या किया था, और यह मन की मंथरा कौन सी है? मन और मंथरा का बहुत ही गहरा संबंध है। मन और मंथरा का बहुत ही गहरा संबंध है, इसीलिए आज मन की मंथरा पर हम चर्चा करेंगे। मन की मंथरा पर हम चर्चा आज करेंगे। तो एक मंथरा तो कैकई की दासी है, एक मंथरा कैकई की दासी है, लेकिन एक मंथरा जो मन में बैठी रहती है, सबके मन में रहती है और कैकई के मन में भी है। एक मंथरा जो कैकई के मन में भी है, तो यह जो मंथरा है यह करती क्या है, यह क्या करती है, मंथरा का कार्य क्या है? तो जो वो करती है वही बड़ा घातक हो जाता है। तो घातक ना हो उसके लिए क्या करना चाहिए? विचार करना चाहिए, चिंतन करना चाहिए। और जो व्यक्ति चिंतन नहीं करता उसकी बड़ी दुर्गति होती है। हम्म तो मंथरा ने जो किया, क्या वो घर घर में हो जाता है? कई बार हो जाता है। कई बार मंथरा ने, ने जो किया वो घर घर में हो जाता है। क्यों घर घर में हो जाता है? क्योंकि हम इस पर कभी भी विचार नहीं करते। अगर व्यक्ति विचारशील हो तो फिर वो ना हो जो मंथरा ने किया हमारे साथ, क्योंकि संग है, दासी है तो क्या हुआ है तो संगत में। अगर दासी भी है तो लेकिन वो कैकई के संगत में है, कैकई के संग है। मंथरा ने जो भी किया सब जानते हैं, जग जाहिर है कि क्या किया मंथरा ने और कैसे किया। विचार करने योग्य बात क्या है? विचार करने योग्य तथ्य ये है हम यह विचार करें कि क्या होना चाहिए और क्या नहीं होना चाहिए। कई बार हम सही से विचार शक्ति का प्रयोग ना करने के कारण बहुत बड़े नुकसान में हम हो सकते हैं। वैसे तो देवताओं के लिए मंथरा ने अच्छा ही किया। रामचरितमानस की कथा है। रामचरितमानस की कथा के अनुसार देवताओं ने देखा कि अब तो राम राम राजा बनने वाले हैं, राम का राज्य अभिषेक होने वाला है, परंतु अगर राजा बनकर राजपाट संभालने में लग जाएंगे तो हमारा कार्य कौन करेगा, रावण का वध कैसे होगा। इतने सारे राक्षस जो यज्ञों को नुकसान पहुंचाते हैं, ऋषि मुनि को बहुत भारी नुकसान पहुंचाते हैं और बहुत पाप करते हैं, गौ हत्या करना, ब्राह्मण हत्या करना और यज्ञों को नुकसान पहुंचाना, वो जो राक्षस हैं उनका विनाश कैसे होगा, उनका नाश कैसे होगा। तो देवताओं को अपनी चिंता सताने लगी और सभी देवताओं ने मिलकर माता सरस्वती जी के पास वो जाते हैं और माता सरस्वती से प्रार्थना करते हैं कि हे माते, तू हम पर कृपा कर और किसी प्रकार कुछ ऐसा कर जिससे कि राम जी का वनवा, वनवास हो जाए, राम जी का वनवास हो जाए और वो राजगद्दी पर अभी ना बैठे, अभी वो राजपाट ना संभाले, अभी वो वन में जाए। वन में ऋषि मुनियों को जो संरक्षण प्रदान करना है, ऋषि मुनियों को जो निर्भयता प्रदान करनी है, उस कार्य में वो लग जाए और दुष्टों राक्षसों का वध करें, उनसे पृथ्वी को मुक्त करें। ये वन में जाकर ही होगा, राजपाट राजा बनकर ये काम नहीं हो पाएगा। तो देवताओं ने विचार किया और माता सरस्वती जो विद्या की देवी है, बुद्धि की देवी है, बुद्धिमता की देवी है, उनके पास जाकर बहुत प्रार्थना की और कहा कि माते अब आप ही हमें इससे, इस माहौल को संभाल सकती हैं। तो देखिए, वैसे तो देवी देवता हमें सब कुछ देने वाले हैं। क्या देने वाले हैं? कर्मों का फल ही देने वाले हैं। वास्तव में हम जो भी कर्म करते हैं, दान पुण्य के रूप में, चाहे प्रायश्चित के रूप में, चाहे नित्य निमित्त कर्म के रूप में, हम जो भी कर्म करते हैं, जो भी कार्य करते हैं, उनका फल हमें मिलता है। कर्म के साधन भी देवता बनते हैं और साथ ही साथ कर्म का फल भी देवताओं के माध्यम से प्राप्त होता हुआ माना गया है। मीमांसा की विचारधारा यहीं पे सिद्ध होती है। मीमांसा शास्त्र, पूर्व मीमांसा, आचार्य कुमारिल भट्ट, प्रभाकर मिश्र, ऋषि जैमिनी, शबर मुनि, तो ऐसे ऋषियों ने जिन्होंने मीमांसा सूत्र में पर काम किया और कर्म सिद्धांत को प्रस्तुत किया, उन्होंने देवताओं की सत्ता मानी और देवताओं की सत्ता, देवता मंत्र रूप है, भाव रूप है, शब्द रूप है, इस प्रकार से माना है देवताओं को। उन देवताओं की वृद्धि होने से निश्चय ही हमारी बुद्धि का विकास होता है। अगर हम माता सरस्वती की पूजा के द्वारा विद्या भाव की वृद्धि करते हैं तो विद्या का विकास होता है, बुद्धि भाव का विकास होता है। तो चलिए, यहां पर देवताओं ने कहा कि भाई अब यहां पर अब देवता आए और आकर सरस्वती जी ने मंथरा की बुद्धि फेर दी, ये कौन जानता है? इसे किसी ने स्पष्ट रूप से तो देखा नहीं। हाँ, कथाएं हमें ऐसा बता रही हैं कि ऐसा हुआ, ठीक है। तो देवता ऐसा भी कार्य करते हैं, देवता तो बहुत कुछ करते ही हैं, इसमें कोई संशय नहीं है। लेकिन लेकिन जो घटना घट रही है वो हमें क्या शिक्षा देती है कि हमें मंथरा जैसी बुद्धि रखनी चाहिए या नहीं रखनी चाहिए। वैसे तो सब देवताओं के लिए है तो बात अलग है, वो वहां पर बात कहानी कुछ और हो जाएगी। तो फिर जो बुरा भी हो रहा है उसको भी मान लो कि भाई भले के लिए ही हो रहा है, भविष्य में उससे भला ही हो जाएगा जो बुरा हो रहा है, माना जा सकता है। पॉजिटिव थिंकिंग है, लेकिन ये जो पॉजिटिव थिंकिंग है ना, देखो अति सर्वत्र विरजते, किसी भी विषय की चाणक्य नीति कहती है कि अति, किसी भी विषय की अति जो है वो विष का काम करती है। विष की यही परिभाषा दी है, विष की यही परिभाषा आचार्य चाणक्य ने दी है। यहां तक कि वो सांप के विष के लिए भी कहते हैं, नाग के विष के लिए भी कहते हैं कि अगर वो भी सही मात्रा में शरीर में जाए तो नुकसान नहीं करेगा, बड़े-बड़े बीमारियों का नाश कर देगा। लेकिन सर्प जब काटता है तो बहुत भारी मात्रा में विष छोड़ता है, और विष जो है उसकी जो विष ग्रंथि है उससे बहुत भारी मात्रा में दांतों से विष निकलते हैं, और वो विष किसको लग जाता है? मनुष्य को, या जिसको भी सर्प ने काटा है उसको लग जाता है, ठीक है, उसको लग जाता है, और क्या। तो इसलिए अगर वो ज्यादा मात्रा में होगा तो मृत्यु हो जाएगी, अगर संतुलित मात्रा में है तो वो विष भी अमृत है। अमृत कुछ नहीं, जो भी संतुलन है वो अमृत है, जो संतुलित है वो देवता है, और जहां असंतुलन बना वहां पर असुर आ जाते हैं, असुर आ जाते हैं। तो चलिए, भले ही यहां पर संतुलन बन रहा है एक, और भगवान राम वनवास जाएंगे, ये जो घटना घटने वाली है मंथरा के माध्यम से, लेकिन मंथरा की बुद्धि कैसी है? मंथरा कौन से विचार कैकई को देती है? कैकई कौन है? कैकई राजा दशरथ की दूसरी पत्नी, सबसे प्रिय पत्नी है। क्योंकि कैकई क्या बाकी पत्नियां प्रिय नहीं थी? क्या वो सुंदर नहीं थी? क्या उनके पास सौंदर्य धन नहीं था? एक से बढ़कर एक सौंदर्यवान थी। देवी कौशल्या भी सौंदर्यवान थी और देवी सुमित्रा भी सौंदर्यवान थी, लेकिन माता कैकई के अंदर एक विशेष गुण था, और वो था कि वो सौंदर्यवान होने के साथ वीरांगना भी थी, वो एक कुशल योद्धा भी थी, कुशल राजनीतिज्ञ भी थी।
वो पॉलिटिक्स समझती थी, जानती थी, राजनीति के सूत्रों को जानती थी और युद्ध विद्या भी जानती थी। बाकी रानियों की तुलना में वो ज्यादा शिक्षित भी थी, ज्यादा शिक्षित थी और वीरांगना तो थी ही। देवासुर संग्राम में राजा दशरथ का युद्ध, उसने राजा दशरथ की सहायता की, रथ को खींचा और जब दशरथ मूर्छित हो गए तो धनुष बाण लेकर असुरों से युद्ध भी किया। तो कैकेयी के अंदर एक विशेष गुण था, कैकेयी का एक विशेष प्रभाव था। परंतु जब मन में स्वार्थ आ जाए और शास्त्र पर से भरोसा उठ जाए, शास्त्र पर से भरोसा उठ जाए तो मनुष्य सोचता है कि क्यों ना वो जीवन में सबसे ज्यादा सुखी हो जाए। सुख की तलाश करना बिल्कुल गलत नहीं है, करना ही चाहिए, परंतु मार्ग बहुत ही गलत लोग चुनते हैं क्योंकि सही रास्ता नहीं मिलता है, सही रास्ता नहीं मिलता है। कल भी मैंने कहा था, इस हाड़ मांस के शरीर से आदमी कितना सुखी हो जाएगा भाई, इस हाड़ मांस के शरीर से आदमी कितना सुखी हो जाएगा, कितना शांत हो जाएगा, कितने भोगों को भोग लेगा। अधिक भोगेगा और संतुलन को बिगाड़ेगा तो वो भोग भी रोग में परिवर्तित हो जाएंगे, वो भोग भी रोग में परिवर्तित हो जाएंगे। जो चाहता है कि अपनी बुद्धि से अपना दिमाग लगाकर लोग करते हैं, राजनीति में यही सब तो चलता है, राजनीति में यही सब तो चलता है। और किन्होंने किन्होंने थोड़ा ज्यादा पॉलिटिकल साइंस पढ़ लिया तो उनको लगता है कि सारी दुनिया हमारे बुद्धि के बल से चलती है। थोड़ा सा गोटी बिठाना क्या सीख लिया, उनको लगता है कि हम ही सत्ता बना देंगे और हम ही सत्ता पलट देंगे। और एक टाइम पर वो करने में सफल भी हो जाते हैं क्योंकि प्रकृति मौका सबको देती है। लेकिन प्रकृति परिवर्तनशील है या पृथ्वी परिवर्तनशील है, और जब परिवर्तन आ जाएगा तो सब नष्ट हो जाएगा। जो भी तुमने बनाया कुछ टिकने वाला नहीं है, और जिसको तुमने बनाया वही तुम्हारे पीछे पड़ जाएगा, वही तुम्हारा नुकसान कर देगा जिसको तुमने। ऐसे अनेकों कथाएं हैं राजनीति में, इतिहास में है, रामायण में है, ऐसी बात नहीं है।
आज भी है, आज भी है, आज भी ऐसी घटनाएं घटती हैं। अब अच्छा होता है, बुरा होता है, किस व्यक्ति के साथ होता है, यह एक अलग बात है, एक अलग बात है। हमारे देश में एक नेताजी आजकल जेल में रहते हैं, आजकल जेल में रहते हैं। अब नेताजी ने एक समय पर प्रधानमंत्री ही बदल दिया था अपने बहुमत से, अपनी शक्ति से कि भाई इनको प्रधानमंत्री बना दो तो मैं समर्थन कर दूंगा। और उसके बाद उस व्यक्ति को भी बदलकर किसी दूसरे को प्रधानमंत्री बना दिया, दो दो बार प्रधानमंत्री बदल दिया नेताजी ने। अब नेताजी को लगा कि शायद अब पूरी पूरा भारत मेरी मुट्ठी में है, सरकार मेरी मुट्ठी में है, मैं जब चाहे तब कुछ भी कर लूंगा। लेकिन समय पलट गया, नेताजी बेचारे जेल चले गए और जेल में ही है आजकल। और जेल भिजवाया किसने? उनके जो कारनामे थे, कारनामों की फाइल किसने खुलवाई? तो उन्हीं प्रधानमंत्री ने खुलवाई जो उनके समर्थन से बने थे, उन्हीं प्रधानमंत्री ने खुलवा दी, जिसने जिसके लिए कि भाई इस आदमी को प्रधानमंत्री बनाओगे तो मैं समर्थन करूंगा, समर्थन किया, प्रधानमंत्री बना, और जिसके सम, जिसने बनवाया उसी को फंसा भी दिया। क्योंकि नेताजी के अपनी हालत कुछ ठीक नहीं थी, कई आरोप थे भ्रष्टाचार के, फाइलें खुलनी शुरू हो गई, अब जेल में पड़े हुए। चलो छोड़िए, हटाओ। उदाहरण मैं इसलिए दे रहा हूं क्योंकि क्योंकि राजनीति के इतिहास में ऐसे अनेकों घटनाएं होती हैं, ऐसे अनेकों घटनाएं होती हैं। बहुत कम लोग होते हैं जो शुभ कर्मों की पूंजी पर विश्वास करते हैं, शुभ कर्मों की पूंजी पर विश्वास करते हैं। और कैकेयी ने भी सोच लिया कि बस मैं महारानी बनूंगी, मेरा बेटा राजा बनेगा। यद्यपि कैकेयी ऐसा सोचने वाली नहीं थी, कैकेयी की ऐसी बुद्धि नहीं थी, लेकिन है ना, संगत से गुण आवत है, संगत से गुण जात है। हम्म सत्संग की क्या महिमा कही जाए और संगत की क्या महिमा कही जाए। पवन चढ़ई रज पवन प्रसंगा, नीच ही मिल ही नीच ज, नी की चही मिल ही नीच जल संगा। कि अगर धूल के कण अगर वायु का संग कर लें तो हमारे माथे के ऊपर से उड़ते हैं। धूल के कण अगर वायु का संग कर लें तो सबके माथे के ऊपर से उड़ते हैं, और वही धूल अगर पानी का संग कर ले तो कीचड़ बन जाती है। कैसी संगत होती है, कैसी संगत होती है, कैसे विचार मिलते हैं और आप अपने विचारों पर कितना ध्यान देते हैं, आपको थॉट मैनेजमेंट कितना आता है, माइंड मैनेजमेंट कितना आता है, सबके लिए है।
आपको बहुत अधिक धन कमाना है, आपको बहुत अधिक कार्य करना है, सत्ता हासिल करनी है, पैसा भी हासिल करना है, बहुत कुछ करना है आपको, करिए, लेकिन करते समय आप भूल जाते हैं कि जो मैं कर्म करने जा रहा हूं वो कितना उचित है और कितना अनुचित है। आपको बस अपना फायदा दिखाई देता है कि मैं तो प्रॉफिट में हो रहा हूं ना, और इसीलिए बहुत जब ऐसे लोगों की संख्या बहुत बढ़ जाती है तो फिर स्थिति बड़ी खराब हो जाती है देश की, राज्य की, जनता की। और यही इस देश में होता आया है, यही इस देश में होता आया है। और अयोध्या के अंदर, चलो अयोध्या में तो अच्छा परिणाम निकलने वाला है, जो भी घटना घट रही है वह देव योग से घट रही है और उसके परिणाम बहुत ही सुंदर होने वाले हैं, वो एक अलग बात है। परंतु फिर भी जो गलत है वो गलत है, और भले वो देवयोग से माना जा रहा है, कहा जा रहा है, लेकिन बुद्धि ऐसी फिर गई कि कर्म का सिद्धांत कैकई भूल गई। कर्म का सिद्धांत कैकई भूल गई, जो रामचरितमानस का मूल सिद्धांत है, जिसे तुलसीदास जी बार बार रिपीट कर कर कई जगह पे लिख रहे हैं, कई जगह पर लिख रहे हैं। तो दुर्घटना तो घटनी ही थी, सावधानी हटी और दुर्घटना घटी। पता नहीं मन से ही क्या हो जाए हमारे। हमारे मन से बड़ा शत्रु कौन है? हमारे मन से बड़ा कोई शस्त्र नहीं है। दूसरा क्या मारेगा? लोगों को उनका मन ही मार डालता है। दूसरा क्या मारेगा? मन ही मार डालता है। और मन जो है बहुत भयानक चीज है, और आजकल तो कुछ ज्यादा भयानक हो गया क्योंकि मनोरोग बहुत बढ़ रहे हैं। डिप्रेशन, फ्रस्ट्रेशन, स्किजोफ्रीनिया जैसी बीमारियां, घातक बीमारियां बहुत तेजी से बढ़ती जा रही हैं आज समाज में। इसीलिए अध्यात्म जरूरी है, शास्त्रों का, शास्त्रों की सही सही समझ पैदा होनी जरूरी है। नहीं तो कुछ लोग ईश्वर निर्भर नहीं, सब भगवान कर देंगे, मैं तो भगवान की भक्ति कर रही हूं, अपना कर्म भी तो करो। कर्म कौन करेगा? नहीं, नहीं सब वही कर, यह भी एक मानसिक रूप में कई बार यह भगवान कर देंगे, यह भी एक मानसिक रोग बन जाता है, उससे भी बच लो। श्रीमद् भगवत गीता के सूत्र पढ़ लो, भगवान श्री कृष्ण क्या समझा रहे हैं, क्या कह रहे हैं। तो यह सब विचारणीय है, विचारणीय तथ्य है। और कहते हैं कि विचार है। एक बार एक बालक क्या हुआ, एक बालक अपने स्कूल की घंटी बजी, छुट्टी की घंटी छुट्टी हुई और बच्चे बाहर निकलते हैं स्कूल से, बच्चे झुंड में बाहर निकले और बाहर निकले तो एक बालक था, वो अपने घर की ओर जा रहा था। मार्ग में कुछ उसके पीछे मित्र भी थे, लेकिन आगे आगे अकेला ही चल रहा था। उसने देखा कि सामने एक व्यक्ति सामने एक प्रौढ़ व्यक्ति जा रहा है और उसने अपने जेब से रुमाल निकली, निकाली और रुमाल निकाली तो उसका बटुआ भी निकल गया अपने आप। अक्सर ऐसा होता है, हम जिस जेब में बटुआ रखे होते हैं और उस जेब में कोई दूसरा सामान हो और जब हम उसको निकालते हैं तो बटुआ भी निकल पड़ता है और हमें पता नहीं चलता, गिर जाता है। वही घटना घटी, उसका बटुआ गिर गया, उसका वॉलेट गिर गया। और जब वॉलेट गिरा तो वो दौड़ कर गया, उसने उस बटुआ को पकड़ा और पकड़कर आवाज लगाई कि अंकल रुकिए। बोल रहा था, तब तक कोई पीछे से आया और उसके मुंह पर हाथ रख दिया और वो आवाज गूंज ही नहीं पाई। कौन था? उसके मित्र थे। मित्रों ने कहा कि अरे चुप रहा, बड़े भाग्य से ऐसे पैसे मिलते हैं, अच्छे खासे पैसे होंगे, चलो सिनेमा चलेंगे, खाए पिएंगे, आज की मस्ती हो जाएगी, पार्टी हो जाएगी, बताने की क्या जरूरत है, अरे तुझे मिलने थे तभी तो मिले हैं। तो विचार दे दिया, अच्छी बात है, पैसे मिले हैं, मुझे मिले हैं, ऐश करने के लिए मिले हैं, कर लो भैया, लेकिन पैसे तो किसी और के थे। कर्म का सिद्धांत तो लागू होगा, और जब लागू होगा तो समय आने पर फल भी किसी ना किसी रूप में देगा, फल भी सहने के लिए तैयार रहो। इतना विवेक रखो कि जब दुख आएगा तो बहुत दुखी तो नहीं होगे, बहुत अशांत तो नहीं पड़ोगे। खुद के ऊपर भी नजर रखो तो फिर ठीक है, फिर कोई बात नहीं है। लेकिन यदि विचारों के गुलाम बन गए, आपके मित्र ने दे दिया, आपके भाई ने दे दिया, कभी मंथरा बन के कोई आ गया, कभी कोई शकुनी बन के आ गया। शकुनी ने सारा जीवन किया क्या? क्या युद्ध लड़ा वो सही से? जी नहीं, शकुनी कभी सेनापति नहीं बना, कभी युद्ध भी सही से नहीं लड़ा। शकुनी ने बस विचार दिए, विचार दिए, विचार दिए। कुछ लोगों का यही काम होता है। और कई बार तो वो आपके ही लोग होते हैं, वो आपको ऐसे ऐसे विचार देते हैं जिनमें वो अपना फायदा देखते हैं, जिनमें वो अपना फायदा देखते हैं। और मंथरा भी अपना ही फायदा देख रही है। मंथरा सोच रही है कि भाई अब राम राजा बन जाएंगे तो कौशल्या महारानी हो जाएंगी, माता रानी हो जाएंगी, और कैकेयी की फिर क्या हैसियत? क्योंकि अभी तक दशरथ राजा है तो दशरथ एक विशेष प्रेम रखते हैं कैकेयी से, तो कैकेयी का बहुत अधिकार है। लेकिन जब राम राजा बन जाएंगे तो कैकेयी का कोई अधिकार नहीं होगा, तो मुझे जो सुविधाएं प्राप्त होती हैं आसानी से, वो कैसे प्राप्त होंगी? तो कई बार हमारे जो अनुचर, नौकर, चाकर, दास या हमारे कलीग या फिर हमारे हेल्पर लोग कुछ ऐसा सलाह देते हैं, ऐसा एडवाइस देते हैं जिसमें कि उनका फायदा छुपा होने के कारण ही देते हैं, कारण ही देते हैं। और आदमी सोचता है कि हम ऐसे ही जी लेंगे, ऐसे ही कर लेंगे, और कई बार लोग करते हैं। बहुत बड़ी बड़ी कंपनियां कई बार बहुत बड़े समूह के जान के खतरे में डाल देती है। कई बार यह ड्रग टेस्ट करने वाली कंपनी या दवाइयों की टेस्टिंग करने वाली कंपनियां ना जाने कितने ही मासूमों के जीवन टेस्टिंग के चक्कर में खतरे में डाल देते हैं।
ऐसी कई घटनाएं घटती हैं, ऐसी कई घटनाएं घटती हैं। इसीलिए हमें विचार करना चाहिए और विचार कर कर ही चलना चाहिए, नहीं तो हो सकता है कि हम भी किसी के बहकावे में आकर, हम भी किसी के बहकावे में आकर कुछ ऐसा ही कर्म कर डालें जो सही ना हो। इसीलिए हमें अपना चिंतन मजबूत रखना चाहिए, अपना ध्यान योग अच्छा होना चाहिए। हम अच्छे से समझेंगे तभी जाकर हम अपने लिए भी भला और समाज के लिए भी भला और अपने परिवार के लिए भी भला कर पाएंगे। नहीं तो पता चला बहुत कमाने के चक्कर में, बहुत सुखी होने के चक्कर में और अधिक दुखी हो जाएंगे। बहुत सुखी होने के चक्कर में और अधिक दुखी हो जाएंगे, ये समस्या आ जाएगी। वैसे सुख तो है, लेकिन फिर वो शांति में है, आत्म स्थिति में सुख है, फिर तो समाधि में सुख है। तो चलिए गोस्वामी तुलसीदास जी इस घटना को कैसे लिखते हैं, कैसे समझाते हैं, आइए हम उसको भी समझने का प्रयास करते हैं। तो सरस्वती जी ने मंथरा को अपना निशाना बनाया और उसकी बुद्धि को फेर दिया, ऐसा रामचरितमानस में कहा जा रहा है। नाम मंथरा मंदमती छेरी कैकई केरी, अजस पिटारी ताही करी, गई गिरा मति फेरी। मंथरा नाम की कैकई की एक मंद बुद्धि दासी थी, उसे अय्यश की पिटारी बनाकर सरस्वती उसकी बुद्धि को फेर कर चली गई। फिर क्या हुआ? दीख मंथरा नगरु बनावा, मंजुल मंगल बाज बधावा, पुछेसी लोगन काह उछाहु, राम तिलकु सुनि भा उर्दाहु। मंथरा ने देखा कि नगर सजाया जा रहा है। ऐसे भी कई बार लोग होते हैं हमारे समाज में, हमारे परिवार में। मैंने ऐसे लोगों को देखा है, परिवारों में मिलते हैं। अगर परिवार में कोई खुशी आ गई, कोई खुशी का माहौल आ गया, तो उन्हें बर्दाश्त नहीं होता। वो चाहते हैं कि भाई सब लोग गंभीर रहें, सब लोग हमेशा दुखी अवस्था में रहें, गंभीर मुद्रा में रहें। उन्हें खुशियां बर्दाश्त नहीं होती, भाई सब लोग खुश क्यों हो रहे हैं। मंथरा के अंदर भी यही कमी थी, इसलिए मन के अंदर बैठी हुई मंथरा, मंथरा की कथा के अनुसार, कथा के साथ साथ हमारे मन में भी हमें देखना है कि कहीं हम भी दूसरों की खुशियों से ईर्ष्या तो नहीं करते। और कई बार बाहर के पड़ोसी की छोड़ो बात, पड़ोसी का ईर्ष्यालु होना तो बहुत स्वाभाविक है, किसी मित्र रिश्तेदार का ईर्ष्यालु होना, ससुराल वालों का ईर्ष्यालु होना तो बहुत स्वाभाविक है, लेकिन अपने ही घर में, अपने ही परिवार में कई बार ऐसा हो जाता है, अपने ही कुटुंब में कई बार ऐसे सदस्य हो जाते हैं जो चाहते हैं कुटुंब के लोग दुखी रहें, सुखी ना रहें। और ये तो ठहरी दासी, मंथरा तो ठहरी दासी, उसी अयोध्या सज रही है, सब लोग बड़े प्रसन्न है, भला ऐसा कौन सी बात हो गई।
वो तब खुश होती है जब सारे लोग उदास रहते हैं। जब उदासी छाती है लोगों के बीच में तब वो खुश घूम खुश होकर हंसते हंसते घूमती है। लेकिन सभी खुशी हो मना रहे हैं, सभी उत्सव मना रहे हैं, सभी प्रसन्न हो रहे हैं क्योंकि भगवान राम का राज्याभिषेक होने वाला है। मंथरा को यह बात थोड़ी जचती नहीं, कुछ ज्यादा ही खुशी मनाई जा रही है। मंथरा मन ही मन सोचती है कि कुछ ज्यादा ही खुशियां मनाई जा रही हैं, शायद ये ठीक नहीं है, कुछ ज्यादा ही खुशियां मनाना बहुत अच्छी बात नहीं है। मंथरा के मन में विचार चलने लगे और विचार क्या है भैया? मधुमक्खी का छत्ता है। विचार क्या है? चिपट जाएगा, छोड़ेगा ही नहीं। बचना सीखो, एक दिन के अभ्यास से नहीं होगा, कई समय का अभ्यास करोगे तब जाकर थॉट प्रोसेस पे कंट्रोल आना शुरू होगा। निरंतर ध्यान योग करते करते अपनी थॉट प्रोसेस पे थोड़ा कंट्रोल आ पाएगा, नहीं तो बहुत भारी दुर्गति होने की संभावना होती है, क्योंकि हमें अपने विचारों पर नियंत्रण नहीं रहता, हम अपने विचारों के प्रति सजग नहीं रहते। बाजार में जाकर हमें कपड़े खरीदने हैं तो कपड़ों का चुनाव तो हम बहुत गंभीरता से करते हैं। सब्जियां लेनी है, गोभी, आलू, मटर, टमाटर जो भी लेना है आपको, तो बड़ी सजगता से आप गोभी उठाएंगे, आलू चुन चुन कर लेंगे, कोई दुकानदार सड़ा हुआ आलू ना दे दे। लेकिन सोचना क्या है, खाना क्या है, पहनना क्या है, बड़े सचेत रहते हैं। लेकिन सोचना क्या है इसके बारे में बहुत कम लोग ही सचेत हो पाते हैं। होने की जरूरत है, सबको होने की जरूरत है और सबको रहने की जरूरत है। लेकिन मंथरा क्या, वो तो खुद ही ऐसे विचारों का प्रसार करने वाली बन जाती है। और मंथरा के मन में क्या चलता है? दीख मंथरा नगर बनावा, मंजुल मंगल बाज बधावा, पूछे सी लोगन कहा उछाहु, राम तिलक सुनि भा उरदाहु। करई विचार कुबुद्धि कुजाति, होई अकाज कवनी विधि राती। देखि लागी मधुकुटिल किराती, जिमि गव तकई लेहु के भाती। वह दुर्बुद्धि नीच जाति वाली दासी विचार करने लगी किस प्रकार से यह काम रात ही रात में बिगड़ जाए। जैसे कोई कुटिल भीलनी शहद का छत्ता लगा दे देकर घात लगाती है कि इसको किस तरह से उखाड़ लूं, वैसे ही मंथरा भी लग गई अपने प्रयास में कि ये सारी खुशियां खत्म हो जाए। भरत मात पही गई बिलखानी, का अनमनी हसी कह हसी रानी, उतर देई न लेई उसासु, नारी चरत करी ढारई आसू। भरत मातु पही गई बिलखानी, का अनमनी हसी कह हसी रानी, उतरु देई ना लेई उसासु, नारी चरित करी ढारई आसू। वह उदास होकर भारत भरत जी के माता कैकेयी के पास चली गई और रानी कैकेयी ने हंस हंस कर पूछा कि मंथरा तो उदास क्यों है? मंथरा ने कुछ उत्तर ना दिया। आडंबर करते हुए, ढोंग करते हुए उसने आंसू बहाने शुरू कर दिए। कोने में बैठ गई, इस कैकेयी की ओर पीठ करके बैठ गई और आंखों से टप टप जो रो लोर है उसे चुआने लगी, उसे गिराने लगी, उसे बहाने लगी। हंसी कह रानी गालू बड़ तोरे, दिन लखन सिख असमन मोरे, तब हुन बोल चेरी बड़ी पापिनी, छाड़ई श्वासकारी जनु सापिनी। रानी हंसकर कहने लगी कि तेरे बड़े गाल, तेरे बड़े बड़े गाल है मंथरा, तू बहुत बढ़ बढ़कर बोलने वाली है। मेरा मन कहता है कि लक्ष्मण ने तुझे कुछ शिक्षा दी है, दंड दिया है, तब भी वह महापापनी दासी कुछ भी नहीं बोलती। ऐसी लंबी लंबी सांसें छोड़ती है जैसे काली नागिन फुफकार रही हो। सभय रानी कह कहि सकिन कुशल राम महिपालु, लखनु भरत रिपु दमन सुनी भाकुबरी उरसालु। तब रानी ने डरकर कहा कि अरे कहती क्यों नहीं मंथरा, बोलती क्यों नहीं? इस प्रकार से आंसू बहाने से क्या हो जाएगा? आंसू बहा रही है, लगता है लक्ष्मण जी ने तुझे दंडित किया है, तूने जरूर कुछ उल्टा सीधा बोला होगा, तभी दंड मिला होगा। और कैकेयी पूछती है, कहती क्यों नहीं, श्री रामचंद्र राजा लक्ष्मण भरत शत्रुघ्न कुशल से तो हैं। यह सुनकर कुबरी मंथरा के हृदय में बड़ी ही पीड़ा हुई, बड़ी ही पीड़ा हुई। अरे रानी ने ये क्या पूछ लिया कि राम लक्ष्मण भरत शत्रुघ्न सब कुशल से तो हैं, तू ही मुझे सुनाती है कि सब कुशल से हैं। कत सिख देई हम ही कोई माई, गालु करब कही कर बलु पाई, राम ही छाड़ु कुशल के ही आजू, जेही जने से देव दे जुब राजू। हे माई, हे कैकेयी सुनो, हमें कोई क्यों सीख देगा? मैं किसका बल पाकर गाल करूंगी? रामचंद्र को छोड़कर आज कोई कुशल नहीं है। रामचंद्र को छोड़कर आज किसी की भी कुशलता नहीं है जिन्हें राजा युवराज पद देने वाले हैं और दे रहे हैं। इसकी घोषणा हो गई है। भयहु कौशल ही विधि अति दाहिन, देखत गर्भ रहत उर नाहिन, देखऊ कस न जाई सब शोभा, जो अवलोकी मोरी मनु शोभा। आज कौशल्या को विधाता बहुत ही दाहिने हुए हैं, मतलब कि विधाता उसके पक्ष में हो गए हैं, दाहिने हुए हैं। यह देखकर उनके हृदय में गर्व समाता नहीं है। तुम स्वयं जाकर सब शोभा क्यों नहीं कर देख लेती, जिसे देखकर मेरे मन में क्षोभ हुआ है।
पुतु विदेश न सोच तुम्हारे, जानती हूँ बस ना हूँ हमारे। नींद बहुत प्रिय सेज तुराई, लखहु न भूप कटप कपट चतुराई। तुम्हारा पुत्र प्रदेश में है, तुम्हें कुछ तनिक भी चिंता नहीं है। जानती हो कि स्वामी हमारे वश में है, दशरथ तुम्हारे वश में है। तुम्हें तो तोशक पलंग पर पड़े पड़े नींद लेना ही बहुत प्यारा लगता है, आलसी की तरह सोई रहती हो। राजा की कपट भरी चतुराई तुम देख नहीं पाती कि राजा ने कितनी चतुराई से राम को युवराज बनाने की घोषणा कर दी। सुनि प्रिय बचन मलिन मनु जानी, झुकी रानी अब रहु अरगानी। पुनि अस कबहु कहसी घर फोरी, तब धरि जीभ कड़ा वहु तोरी। मंथरा के प्रिय वचन सुनकर किंतु उसको मन की मैली जानकर रानी ने डांट कर कहा, बस अब चुप रह, घर फोड़ी कहीं की। जो फिर कभी ऐसा कहा तो तेरी जीभ पकड़कर निकलवा दूंगी। कैकेयी ने डांट लगा दिया। कैकेयी ने मंथरा को डांटते हुए कहा कि कैसी गंदी बातें करती है, राम युवराज बनेंगे यह तो बहुत बड़ी खुशी की बात है, और तू कहती है कि नहीं, राम के पक्ष में सारी बातें हो रही है और मैं यहां सो रही हूं, घर फोड़ने के लिए आई है क्या? यही तेरा काम रह गया है। कैकेयी समझदार है, कैकेयी बुद्धिहीन नहीं है, कैकेयी विवेकहीन नहीं है, लेकिन फिर भी रिपीट कर करके जब कोई बात कही जाती है तो आदमी विचार करता है। और जो चोर होते हैं, जो ठग होते हैं, वो यही करते हैं, वो प्रचार बहुत अच्छा करते हैं। और आप प्रचार देखते हो कि भाई बार बार कोई बता रहा है, बार बार कोई कह रहा है, तो आपको लगता है कि भाई जो कह रहा है सुनना चाहिए। अगर कोई प्रोडक्ट बेच रहा है तो ले लेना चाहिए। लेकिन ठगों की तो यह रीति है कि वो प्रचार बहुत जबरदस्त करते हैं। मात्र के आदमी और जनता को ठगने वाले नहीं, इस देश को ठगने वाले भी नरेशन का प्रचार करते हैं। बहुत सारे नरेशन, नैरेटिव क्रिएट कर देते हैं और जनता को भटकाने का प्रयास करते हैं प्रचार के माध्यम से। आज मंथरा भी हार मारने वाली नहीं है। वैसे तो कैकेयी ने एक बार कह दिया कि भाई तू घर फोड़नी है, गलत बातें करती है, अनुचित बातें कर रही है मेरे सामने आकर। युवराज बनेंगे राम, इससे बड़ी खुशखबरी और क्या हो सकती है, इससे बड़ी बात और क्या हो सकती है। यही रीति है रघुकुल की, रघुकुल की रीति यही है। लेकिन तू ये कह क्या रही है, इसलिए घर फोड़ने का काम मत कर, चुपचाप हो जा। कैकेयी ने भली भांति मंथरा को समझा दिया, डांट लगा दी, फटकार लगा दिया, ठीक ना। सुन प्रिय बचन मलिन मनु जानी, झुकी रानी अब रहु अरगानी। पुनि अस कबहु कहस घर फोरी, तब हरि धरी जीभ कड़ा वहु तोरी। अरे घर फोड़नी चुप हो जा, नहीं तो मैं तेरी जीभ पकड़कर निकलवा दूंगी। कैकेयी ने इस प्रकार मंथरा को फटकार लगाया, डांट दिया।
काने खोरे कुबरे कुटिल कुचाली जानी, तिय विशेष पुनिचेरी कही भरत मात मुस्कानी। कानों लंगड़ों कुबड़ों और कुटिल कुचलानी, इनको कुचाली जानना चाहिए, इनकी बातों पर जल्दी ध्यान नहीं देना चाहिए। उनमें भी स्त्री खासकर दासी दासी हो तो नहीं बात ध्यान देना चाहिए, क्योंकि अपने स्वार्थ में बात कह रही है। इतना कहकर भरत की माता कैकेयी मुस्कुरा दी और मंथरा को डांट लगाई, फटकरा, फटकार लगाई। प्रिय बादिनी सिख दिन हूँ तो ही सपने हूँ तो पर कोप न मोही, सुदिन सुमंगल दायक सोई तोर कहा फिरु जे ही दिन होई। हे प्रिय वचन कहने वाली मंथरा, मैंने तुझको यह शिक्षा दी है, तू इसे समझ ले। अब यहां पर जो चर्चा चल रही है प्रसंग की चर्चा है। थोड़ा सा यहां गोस्वामी तुलसीदास जी की जो रचना है वो प्रसंग के अनुसार है। कैकेयी और मंथरा के बीच में जो चर्चा चल रही है, तो मंथरा को फटकार लगाते हुए कहती है कि एक तो तू कुबड़ी है, दूसरे तू दासी है, स्त्री दासी है, नारी दासी है, तू कुछ ज्यादा ही माया में फंसी हुई है और इस कारण से ऐसी बातें कह रही है, माया के वशीभूत होकर कह रही है। तो कुछ ऐसी बातें जो कैकेयी ने कही है, इसे यही समझना चाहिए कि ये प्रसंग के अनुकूल है, ना कि ये गोस्वामी तुलसीदास जी कोई विचारधारा दे रहे हैं, ऐसा ना समझे। अगर यहां पर कहा कि तू नारी भी है, तू दासी भी है और इसीलिए तू कुटिल है, तो इसे प्रसंग के अनुसार देखिएगा, इसे तुलसीदास जी की विचारधारा या उपदेश मत समझिएगा। प्रिय बादिनी सिख दिन हूं तो ही सपने हूं तो पर कोप न मोही, सुदिन सुमंगल दायक सोई तोर कहा फिर जे ही दिन होई। हे प्रिय वचन कहने वाली मंथरा, मैंने तुझको यह शिक्षा दी है, मुझे तुझ पर स्वप्न में भी क्रोध नहीं आता। सुंदर मंगलदायक शुभ दिन वही होगा जिस दिन तेरा कहना सत्य होगा और भगवान राम का, श्री राम का राज्य तिलक होगा, वह मेरे लिए सबसे सुंदर दिन है। जेठ स्वामी सेवक लघु भाई, यह दिन कर कुल रीति सुहाई, राम तिलक जौ सोचेहु काली, देव मागु मन आवत भाली। बड़ा भाई स्वामी और छोटा भाई सेवक ही होता है। बड़ा भाई स्वामी, छोटा भाई सेवक होता है। यह सूर्यवंश की सुहावनी रीति है, यह रघुकुल की रीति है। यदि सचमुच कल ही श्री राम का तिलक है तो हे सखी, तेरे मन को अच्छी लगे वही वस्तु तू मांग ले, तू मुंह मांगा इनाम मैं तुझे दूंगी। अगर कल ही राम का तिलक है तो मैं राम के राज्य अभिषेक से बहुत प्रसन्न हूं। कौशल्या सम सब महतारी, राम ही सहज स्वभाव पियारी, मुंह पर कर ही सुने हूं विशेषी, मैं करी प्रीति परीक्षा देखी। राम को सहज स्वभाव से सब माताएं कौशल्या के समान ही प्यारी है। मुझ पर तो वो विशेष प्रेम करते हैं, मैंने उनकी प्रीति की परीक्षा करके देख ली है। कैकेयी ने कहा कि मैंने राम के प्रेम की परीक्षा करके देख ली है।
वह मुझसे विशेष प्रेम करते हैं, इसीलिए तो मुझे ऐसी बातें समझाने की कोशिश मत कर। जौ विधि जन्म देई करी छोहु, हो हु राम सिय पूत पुतोहु, प्राण ते अधिक राम प्रिय मोरे, तिनके तिलक छोभु कस तोरे। जो विधाता कृपा करके जन्म दे तो श्री रामचंद्र जी जैसा कोई पुत्र किसी को प्राप्त होता है और सीता जी जैसी बहू मिलती है। श्री राम मुझे प्राणों से भी अधिक प्रिय हैं, उनके तिलक से तुझे क्यों क्षोभ हो रहा है? मैं तो बड़ी प्रसन्न हूं और मैं तो देखना चाहती हूं राजमुकुट श्री राम के सिर पर शोभित होते हुए। कैकेयी कहती है कि मैं राजमुकुट देखना चाहती हूं राम के सिर पर, लेकिन हे हे मंथरे, तू शांत हो जा, तू चुप हो जा, रोना बंद कर। भरत सपत तो ही सत्य कहू, पर हरि कपट दुराऊ, हरस समय बिस्मऊ करसी, कारण मोहि सुनाऊ। तुझे भरत की सौगंध है। अब मंथरा ने दूसरा बाण मार दिया। तुझे भरत की सौगंध है, छल कपट छोड़कर सच सच का, तू हर्ष के समय विषाद कर रही है, मुझे इसका कारण सुना। अब कैकेयी ने पूछा कि तुझे भरत की सौगंध, तू बता कि तू क्यों ऐसे रो रही है, क्यों बैठी हुई है? तेरी आंखों से आंसू और तेरे बाल ये नागिन की तरह क्यों? एक ही बार आस सब पूजी, अब कछु कहब जीभ कर दूजी, फौरे जोगु कपारु अभागा, भले उ कहत दुख राउ रे लागा। सारी आशाएं तो एक ही बार कहने में पूरी हो गई, अब तू दूसरी जीभ लगाकर कुछ कहूंगी, मेरा अभागा कपाल तो फोड़ने के ही योग्य है, जो अच्छी बात कहने पर भी मुझको दुख दिया जाता है। मंथरा बोलती है कि क्या बोलूं मैं अब, तूने मुझसे कह दिया कि तुझे राम का राज्य तिलक सहन होता है, बर्दाश्त होता है और तुझे सुंदर लगता है। अब मैं क्या बोलूं, तुझे तो अपनी चिंता ही नहीं कोई, और अपनी क्या, तुझे तो अपने पुत्र की भी कोई चिंता नहीं। मंथरा ने बाण मारने शुरू कर दिए, व्यंग बाण मारने, षड्यंत्र के बाण मारने, जैसे शकुनी मारता था। अब तो दूसरी जीभ क्यों लगाऊं, अब तो तूने मुझे कहा कि तू मुझे दंड करेगी, मुझे तूने घर फोड़नी कहा, अब आगे बोलूंगी तो कहीं तू मुझे मरवा ही ना दे, मुझे मृत्यु दंड ही ना दे दे। कहीं झूठी फुरी बात बनाई, ते प्रिय तुम ही करऊं मैं माई, हमहु कह भी अब ठकुर सुहाती, ना ही त मौन रहब दिन राती। जो झूठी सच्ची बातें बनाकर कहते हैं, हे माई, वे ही तुम्हें प्रिय है और मैं कड़वी लगती हूँ। मैं तुम्हारे ससुर, तुम्हारे नैहर से आई हूँ, तुम्हारे पीहर से आई हूँ, तुम्हारे संग आई हूँ, लेकिन फिर भी तुम मेरी बात नहीं मानती और जो तुम्हें झूठी मूठी बातें बताते हैं उनके बहकावे में तुम रहती हो, यही तुम्हारी सच्चाई है।
अब मैं भी ठुकरा, ठुकुर सुहाती मुंह देखी देखी कहा करूंगी, जो तुझे अच्छा लगेगा वही कहूंगी, कोई सही बात बताऊंगी नहीं। अब जो है भाव खाने लगी मंथरा। करी कुरूप विधि पर बस किन्ना, बवा सुलुनिय लही जो दिन्ना, को नृप हो हम ही का हानि, चेरी छाड़ी अब होब की रानी। विधाता ने कुरूप मुझे बनाया है, मुझे परवश कर दिया, जो बोया सो काटती हूं, बवा सो लुनिय लही जो दिन्ना। दूसरों का क्या दोष, मैं अपने कर्मों का फल भोगती हूं। मंथरा कह तो रही है, कोई भी राजा हो हमारी क्या हानि, दासी छोड़कर क्या अब मैं रानी हो जाऊंगी क्या? अगर राम राजा नहीं बनेंगे तो मैं तो रानी नहीं हो जाऊंगी, बनने दो राम को राजा, मुझे क्या फर्क पड़ता है। जारे जोग सुभाव हमारा, अनभल देखी न जाई तुम्हारा, ताते कचुक बात अनुसारी, क्षमीय देवी बड़ी चूक हमारी। हमारा स्वभाव तो जलाने योग्य है, क्योंकि तुम्हारा अहित मुझसे देखा नहीं जाता, मेरी छोड़, मैं तो दासी हूं, दासी ही रहूंगी। लेकिन तू अपनी बात तो देख, अपना लाभ तो सोच, अपना फायदा तो सोच। इसलिए कुछ तुझे सलाह देने आई थी और तूने उल्टा ही मुझे आरोप लगाना शुरू कर दिया। मंथरा ने कैकेयी को फिर समझा दिया। कैकेयी को अब लगने लगा कि भाई मंथरा की बात सुननी चाहिए, तरीका है, षड्यंत्रकारी ऐसे ही काम करता है और हमारे मन के अंदर बैठा हुआ है, हमारे मन में ये मंथरा अब जाग जाती है और पता नहीं हम क्या क्या सोचने लग जाते हैं। ऐसे पैसे कमा लेंगे, ये सेटिंग मार देंगे, वो सेटिंग कर देंगे, ऐसे राजनीति में कर देंगे, ये ये ताकत मिल जाएगी, ये सत्ता मिल जाएगी, ऐसे हो जाएगा, वैसे हो जाएगा। पता नहीं क्या क्या हम कर देते हैं अपने विचारों में, बहुत कुछ कर देते हैं। और लोग धन कमाने के लिए, सत्ता हासिल करने के लिए ना जाने कितने जोड़ लगाना शुरू कर देते हैं, समीकरण बिठाना शुरू कर देते हैं, ठीक है। और उसमें कई बार पाप भी कर जाते हैं, पाप भी कर जाते हैं। तो यही स्थिति है। मंथरा ने फिर से कहा कि मेरी बात क्यों सुनेगी तू, तुझे तो जो मीठा मीठा बोलेंगे उसी की बात सुनेगी। मैं रो धोकर आई हूं, मैं रो रही हूं, कड़वी बात सुनाने वाली हूं। अरे कैकई, मैं तो दासी हूं, दासी ही रहूंगी, मुझे क्या फर्क पड़ने वाला है। लेकिन अपना तो सोच, अपने बेटे के बारे में तो सोच कम से कम। सादर पुनि पुनि पुछते ओही, सबरी गान मृग जनु मोही, तसी मति फिरी अहई जसी भाभी, रहसी चेरी घात जनु फाभी। बार बार रानी उससे आदर के साथ पूछ रही है, मानो भीलनी के गाने से हिरनी मोहित हो गई हो, सबरी के गाने से कोई हिरनी मोहित हो गई हो। जैसे भावी होनहार है वैसे ही बुद्धि भी फिर गई है। दासी अपना दांव लगाकर जानकर हर्षित हुई। उसको लगने लगा कि अब जो है, अब जो मैंने डायलॉग मारा है, अब जो बाण मारा है, अब ये सुनेगी मेरी बात। तुम पूछाऊं मैं कहत डराऊं, धरेऊं मोर घर फोरी नाऊं, सजी प्रतीति बहु बीध गढ़ छोली, अवध साड़ साती तब बोली।
तुम पूछती हो किंतु मुझे डर लगता है हे कैकई, क्योंकि तुमने मेरा नाम घर फोड़ी रख दिया है। मंथरा बोलती है कैकई से कि कैकई तुमने तो मेरा नाम घर फोड़ी रख दिया है, तो मैं क्या करूं, बताऊं या ना बोलूं, ना बोलूं, कुछ समझ में नहीं आ रहा। बहुत तरह से गढ़ छोड़ कर खूब विश्वास जमा कर तब वह अयोध्या की साढ़े साती बोली, शनि की साढ़े साती वर्ष की दशा रूपी मंथरा जैसे कि अयोध्या पर शनि की साढ़े साती आ गई हो, साढ़े साती बनकर मंथरा ही आ गई हो, ऐसी बातें उसने शुरू की। प्रिय से राम कहा तुम रानी, राम ही तुम प्रिय सो फुरी बानी, रहा प्रथम अब ते दिन बीते, समौ फिरे रिपु हो ही प्रीते। हे रानी, तुमने जो कहा कि मुझे सीता राम प्रिय है और राम तुम प्रिय हो, राम को तुम प्रिय हो, सो यह बात सच्ची है, परंतु यह बात पहले थी, वे दिन अब बीत गए। समय फिर जाने पर मित्र भी शत्रु हो जाते हैं और शत्रु भी मित्र हो जाते हैं, बात भी सही है। अब मंथरा का डायलॉग सुनिए, तर्क सुनिए, लॉजिक सुनिए। लॉजिक देती है कि समय बीत जाने पर मित्र भी शत्रु, शत्रु भी मित्र हो जाते हैं, कौन सी बड़ी बात है। तो राम तुझे प्रिय थे और, और राम को तू प्रिय थी, अब वो समय बीत गया, समय बीत गया। भानु कमल कुल पोष निहारा, बिनु जल जारी करई सोई छारा, जरी तुम्हारी चाह सबती उखारी, रुदहु करी उपाय बरबारी। सूर्य कमल के कुल का पालन करने वाला है, पर बिना जल के वही सूर्य उन कमलों को जलाकर भस्म कर देता है। सौत कौशल्या तुम्हारी जड़ उखाड़ना चाहती है, तुम्हारी सौतन कौशल्या तुम्हारी जड़ उखाड़ना चाहती है, अतः उपाय रूपी श्रेष्ठ बाण घेरा लगा दो, उसे रुंध दो, सुरक्षित कर दो। यही सच्चाई है और ये घर घर की सच्चाई है, घर घर में होता है। कश्यप मुनि की पुत्री पत्नी थी रुद्र, कद्रु, कद्रु और विनता, क्या हुआ था उनका हाल? तुम हो न सोच सुहाग बल, निज बस जानहु राउ, मन मलिन मुह मीठ निरपु, राउर सरल स्वभाव। तुमको अपने सुहाग के बल पर कुछ भी सोच नहीं है, राजा को अपने वश में रखती हो, किंतु राजा मन के मैले और मुंह के मीठे हैं, और आपका सीधा स्वभाव है। तुम बड़ी भोली हो कैकई, और सब बड़े चलाक हैं। कौशल्या बड़ी चलाक चतुर है, राजा चलाक, और वो राम तो सबसे बड़ा चलाक, सबसे बड़ा चलाक। देखा कि भाई तो भरत तो है नहीं, दूसरा भाई तो है नहीं, चलो मैं ही राजा बन जाता हूं। षड्यंत्र कर दिया, पिता की चापलूसी की और बन गया राज, युवराज। घोषणा हो गई। चतुर गंभीर राम महतारी, बिचुपाई निज बात सवारी, पठाए भरत भूप ननी औरे, राम मात मत जान बरौरे। राम की माता बड़ी चतुर और गंभीर है, कौशल्या बड़ी कुटिल है। उसने मौका पाकर अपनी बात मनवा ली राजा से। राजा ने जो भरत को ननिहाल भेज दिया, और उसमें आप बस राम की माता की ही सलाह समझिए। भरत को ननिहाल भेजा गया, जानबूझकर भेजा गया।
और यहां भरत की अनुपस्थिति में यहां युवराज की घोषणा कर दी गई। ये सारा षड्यंत्र चल रहा है कैकेयी तुम्हारे खिलाफ, सारा षड्यंत्र चल रहा है। से वही सकल सेवती मोहिनी के गर्भीत भरत मातु बल पी के सालु तुमर कौशल ही माई कपट चतुर नहीं होई जनाई। और सब सौते तो मेरी अच्छी तरह सेवा करती हैं, एक भरत की मां पति के बल पर गर्वित रहती है, इसी से हे माई कौशल्या को तू बहुत ही खटकती है, किंतु वह कपट करने में चतुर है, बहुत कपटी औरत है, अतः उसके हृदय का भाव जानने में नहीं आता। राज ही तुम पर प्रेम विशेषी, सवती स्वभाव सकई नहीं देखी, रची प्रपंचु भूप ही अपनाई, राम तिलक हित लगन धराई। राजा का तुम पर विशेष प्रेम है, कौशल्या सौत के स्वभाव से उसे देख नहीं सकती है, इसलिए तुमसे बहुत चिढ़ती है, तुमसे ईर्ष्या रखती है, इसलिए उसने जाल बिछा दिया, उसने जाल बिछा दिया और भरत को ननिहाल भेज दिया और अपने बेटे को युवराज बना लिया। और तुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है, तेरे साथ हो क्या रहा है कैकेयी, तुझे कुछ समझ में ही नहीं आ रहा है। कहां तेरी बुद्धि मरी हुई है? अरे इतना भोलापन ठीक नहीं है, इतना भोली बनकर रहना जरूरत नहीं है, नुकसान ही नुकसान हो रहा है। अरे चल, मैं तो दासी की दासी बनी रहूंगी, तू तो बन जा महारानी, तू तो बन जा माता रानी। अगर राम राजा बनेंगे तो माता रानी तो कौशल्या जी बनेंगी, तू थोड़ी ना बन जाएगी। राज ही तुम पर प्रेम विशेषु, सवती स्वभाव स कहीं नहीं देखी। हाँ, राजा ने विशेष प्रेम किया है तुमसे, इसलिए उसने जाल रचाकर देखा कि कैकेयी को बड़ा राजा प्रेम करते हैं, तो जाल बिछाकर भरत को भेजा और अपने बेटे को बना दिया। यह कुल उचित राम कहूँ टीका, सब ही सुहाई महु सूठ नीका। अगली बात समझू डर मोही, देव देव फिर सो फल ओही। राम को तिलक हो यह कुल के उचित ही है, और यह बात सभी को सुहाती है और मुझे भी बहुत ही अच्छी लगती है, परंतु मुझे तो आगे की बात विचार करके डर लग रहा है। देव उलटकर इसका फल उसी कौशल्या को देने वाले हैं, कौशल्या ही महारानी बनेगी, माता रानी बनेगी। और अभी तो राजा तुझसे प्रेम करते हैं तो तेरा बहुत अधिकार चलता है, दास दासियां भी तेरी आज्ञा मानते हैं, लेकिन जब राम राजा बन जाएंगे तो सारे दास दासी कौशल्या की आज्ञा मानेंगे, तेरी आज्ञा कौन सुनेगा। रवि पची कोटिक कुटिलपन किन्हे सी कपट प्रबोधु, कही सी कथा सत सवती कह जे ही विधि बाल विरोधु। इस तरह करोड़ों कुटिलपन की बातें गढ़ छोड़कर मंथरा ने कैकेयी को उल्टा सीधा समझाना शुरू कर दिया और सैकड़ों सौतों की कहानियां इस प्रकार से कह जाई, कहकर सुना दी। भावी बस प्रतीति उर आई, पूछ रानी पुनि सपत देवाई, का पुचहूं तुम अबनु न जाना, निज हित अनहित पशु पहुंचाना।
होनहार अवश्य कैकई के मन में विश्वास हो गया। रानी फिर सौगंध दिलाकर पूछने लगी, क्या पूछती हो? मंथरा पूछो। अरे तुमने अब भी नहीं समझा, अपने भले बुरे को तो पशु भी पहचान लेते हैं, और तू इतनी भोली बन रही है। जानवर भी बहुत भोले होते हैं, लेकिन अपना भला जानते हैं कि मेरा भला किसमें है। अब इसने सोचो। अब यहां पर गोस्वामी तुलसीदास जी की रचना बहुत अद्भुत है। मंथरा कहती है कि भाई जानवर भी अपना भला अपना स्वार्थ जानते हैं, जानवर भी अपना भला अपना स्वार्थ जानते हैं कैकई, और तुझे नहीं समझ में आ रहा। तुलना कहां पे कर रही है? जानवरों से, जानवरों से तुलना कर रही है। यह मंथरा की विचारधारा। इसीलिए जब भी प्रसंग पढ़िए उसे तुलसीदास जी की विचारधारा मत समझिएगा। प्रसंगों में जो डायलॉग्स है जहां पर कैकई कुछ बोल रही है कि भाई तू ये तेरा त्रिया चरित्र है, ये अब तू नारी चरित्र लेकर बैठ गई, ये वहां कैकई की विचारधारा है। यहां पर मंथरा की विचारधारा है कि कैकई की तुलना जानवर से कर रही है कि भाई जानवर भी उपमा क्या दे रही है, अरे जिसकी जैसी बुद्धि होगी वैसा ही तो उपमा देगा ना, सीधी सी बात है। इसलिए उपमाओं से पकड़ो कि व्यक्ति कौन सी कंपैरिजन क्या कर रहा है। उपमा मतलब कंपैरिजन, कंपैरिजन करते हुए किसी बात को समझाने की कोशिश करना। तो अब कैकई को क्या कि जानवर भी अपना स्वार्थ, अब वो देवता थोड़ी ना बोलेगी, संत थोड़ी ना बोलेगी, साधु थोड़ी ना बोलेगी कि संत भी अपना स्वार्थ समझते हैं, ऐसा तो बोलेगी नहीं। जानवर का उदाहरण दिया कि जानवर भी अपना भला जानते हैं और तुझे अपना भला समझ में नहीं आ रहा। अब मंथरा बोले जा रही है और कैकई अब उसके सम्मोहन में आ रही है। बातें मीठी लग रही हैं, अच्छी लग रही हैं, कितना बढ़िया होगा, मेरा जना हुआ बेटा जो है गद्दी पे जाके बैठेगा, कितना सुंदर लगेगा। अब वो मंथरा दृश्य क्रिएट कर रही है। आपने ये जो नेटवर्क मार्केटिंग वाले होते हैं ना, नेटवर्क मार्केटिंग वाले, वो क्या करते हैं, आपको दिखा देंगे कुछ नहीं करना है, कोई दुकान नहीं खोलनी है, कोई दुकान नहीं, बस प्रोडक्ट खरीदा आपने, कुछ नहीं करना है, आपने खरीदा, आप मेंबर बने, तीन मेंबर और ले आओ, तीन मेंबर और जोड़ लो, मेंबर बनाने हैं, सामान नहीं बेचना है, कोई दुकानदारी नहीं, कुछ नहीं, सारा दुकान आपके फोन पर है। मेंबर बनाते जाओ, बनाते जाओ, और जैसे ही तीन मेंबर बने आपके अंडर में, अब क्या है, उन मेंबर को समझाओ कि वो भी तीन मेंबर बनाए। अब आपके अंडर में तीन मेंबर बने, उसका कमीशन मिल जाएगा। अब वो तीन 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 मेंबर और बनाएंगे, वो तीन जो है तीन तीन मेंबर और बनाएंगे, तो अब तीनों ने तीन तीन बनाए तो नौ मेंबर और आपके हो गए बारह मेंबर। अब बारह मेंबर का कमीशन आपको बैठे बैठे मिलेगा जी। मोटिवेट करते रहो उन्हें कि भाई काम करो, मोटिवेट करो, और उसके बाद वो नौ मेंबर जो बने हैं वो फिर नौ से नौ तिया सत्ताईस मेंबर बना देंगे वो लोग, और फिर बैठे बैठे कमीशन कमाओगे, लखपति करोड़पति बन जाओगे। आपको ब्लैक बोर्ड पे करोड़पति बना देंगे वो लोग।
आपके पास सीन क्रिएट कर दिया जाएगा, दृश्य बना दिया जाएगा, लेकिन नेटवर्किंग मार्केट बहुत बड़ा ट्रैप होता है, कई लोग फंस जाते हैं। मुझे ऐसे लोग मिले, इसलिए बता रहा हूं मैं। बहुत बड़ा ट्रैप होता है और कई लोग उसमें फंस जाते हैं और पता चलता है कि जीवन का बहुत बड़ा समय इन सब चीजों में लगा दिया। तो अब जो है मंथरा दृश्य दिखा रही है, सीन क्रिएट कर रही है कि देख अयोध्या के राजगद्दी पर राम नहीं भरत बैठे हुए हैं। और फिर तू सोच कि तेरे मन में कौन सा फूल खिलेगा। अगर राम बैठे रहेंगे तो क्या वही फूल खिलेगा? अगर भरत बैठ जाएंगे, अब कैकेयी जो है मंथरा के जाल में फंसे जा रही है, मंथरा के जाल में कैकेयी फंस रही है, घटनाएं घटने वाली हैं। यही होना शुरू हो जाता है यदि हम सचेत ना रहें, अपने विचारों पर, अपने चिंतन पर ध्यान ना दें, यही होना शुरू हो जाता है। तो चलिए आगे क्या कहती है देखते हैं, विचार करते हैं। हुँ? होनहार वश कैकेयी के मन में विश्वास हो गया कि भाई ये तो सही बात कह रही है, सही सीन दिखा रही है मुझको, लेकिन होगा कैसे? रानी फिर सौगंध दिलाकर पूछने लगी, क्या पूछती हो मंथरा पूछो। भय पाकु दिन सजत समाजु, तुम पाव सुधी मन सनस आजू, खाइए पही रही राज तुम्हारे, सत्य कहे नहीं दोष तो हमारे। पूरा पखवाड़ा बीत गया समान सजते, और तुमने खबर पाई आज मुझसे। मैं तुम्हारे राज में खाती पहनती हूं, इसलिए सच कहने में मुझको कोई दोष नहीं है। जो असत्य कछु कहब बनाई, तो विधि देह हम ही सजाई। राम ही तिलक काली जो भयऊ, तुम कहो विपति बीज विध भयऊ। यदि मैं कुछ बनाकर झूठ कहती हूं, कहती होंगी तो तुम विधाता मुझे दंड देगा। यदि कल राम को राज तिलक हो गया तो तुम्हारे लिए विधाता ने विपत्ति का बीज बो दिया। देखो नाम कैसे लेते हैं लोग भगवान का, धर्म का। मंथरा बोल रही है कि यदि मैं कुछ गलत कहने जा रही हूं तो विधाता मुझे दंड देगा, और मूर्ख मंथरा को दंड मिला भी, दंड मिला भी उसे। जब भरत और शत्रुघ्न आए तो बढ़िया से दंडित किया मंथरा को, उसे दंड मिला। लेकिन फिर भी यहां पर क्या एग्जाम्पल दे रही है, यहां पर तुरंत लोग धर्म का नाम लेना, धर्म की बातें करना, बड़ी बड़ी बातें, सहिष्णुता की बातें करना खूब चलती है। कितना मेकअप हो सकता है करो, राजनीति में तो खूब चलती है। तो मंथरा कुछ ऐसे ही सलाहकार है, मंथरा कुछ ऐसे ही सलाहकार है, और उसका परिणाम तो वही होगा। खुद ही बोल रही है कि विधाता मुझे दंड देगा, और बेचारी को दंड भी मिलता है। भरत शत्रुघ्न आकर मंथरा को बढ़िया से दंडित करते हैं, लेकिन क्या करे, इस समय उसको समझ में नहीं आ रहा। इस समय तो लग रहा है कि मैं ही चाणक्य हूं, मैं ही सद्बुद्धि हूं। चाणक्य से तो खैर तुलना नहीं करनी चाहिए, क्योंकि चाणक्य ने जो किया वो बहुत ही अलग था।
तो फिर भी मतलब कि मुझसे ज्यादा बुद्धिमान कौन है? मंथरा सोच रही है कि मैं ही सबसे अधिक बुद्धिमान हूं, मुझसे अधिक बुद्धिमान कौन हो सकता है। ऐसी विचारधारा मंथरा में अब आ चुकी है। आगे देखिए क्या कहते हैं गोस्वामी जी। रेख खचाई कहूं बलु भाषी, भामनी भयो दूध कई माखी, जो सुत सहित करहूं सेवकाई, तौ घर रहूं ना आन उपाई। अब तड़का डाल रही है अपनी बातों में। मैं यह बात लकीर खींचकर बलपूर्वक कहती हूं, भामिनी कैकई, तुम तो अब दूध में पड़ी हुई मक्खी हो, जिसे ऐसे निकाल के बाहर कर दिया जाता है। कैकई तुम अब दूध में पड़ी हुई, भामनी भयु दूध कई माखी, माखी माने मक्खी, दूध में पड़ी हुई मक्खी हो, तुम्हें बाहर निकाल दिया जाएगा, तुम्हारी कोई औकात नहीं, कोई हैसियत नहीं, सब खत्म। ऐसी बात समझाने में लग गई। जो सुत सहित करहूं सेवकाई, तुम अपने बेटे भरत के साथ कौशल्या की सेवा करोगी, यही तुम्हारा भविष्य है। अब तो कैकई डरने लगी, भाई क्या क्या बोल रही है ये। कदरु बिनती कदरु बिनत ही दिन दुख तमहू को सिल्ला देव। जैसे कद्रू ने बिनता को दुख दिया था, कद्रू कश्यप ऋषि की पत्नी जो कि गरुड़ की माता कही जाती है और बिनता शायद सर्पों की माता कही जाती, कुछ इस तरह से कथा आती है। कद्रू सर्पों की माता कही जाती है, क्षमा करें, कद्रू सर्पों की माता कही जाती है। तो इस प्रकार से उन्होंने बड़ी होने के कारण उसने दुख दिया था। भरत बंद गृह से ही लखनु राम के ने, भरत कारागार का सेवन करेंगे, जेल का। देखना ये राम बहुत ही कुटिल है, राजा बनते ही अपने भाइयों को जेल भिजवाएगा। कह कई सुता सुनत कटु बानी, कही न सकई कछु सहमि सुखानी, तन पसेव कदली जिमि कापी, कुबरी दसन जीभ तब चापी। और तब अब जो है कैकई वश में आ गई है। कैकई मंथरा की कड़वी वाणी सुनते ही डरकर सूख गई, कुछ बोल ना सकी, क्योंकि मंथरा ने सारा दृश्य दिखा दिया। अगर भरत राजा बनेंगे तो क्या दृश्य बनेगा, राम राजा बनेंगे तो क्या सीन बनेगा। शरीर में कैकई के पसीना आया और वह केले की तरह कांपने लगी। तब कुबरी मंथरा ने अपनी जीभ दांतों तले दबाई और क्या कहा, कही कही कोटिक कपट कहानी, धीरज धरहु प्रभो दिस रानी, फिरा करम प्रिय लाग कुचाली, बाकही सरा इह मानी मराली। फिर कपट की करोड़ों कहानियां कहकर उसने रानी को खूब समझाया कि तेरे साथ छल हो रहा है, तेरे साथ कपट हो रहा है। कैकई का भाग्य पलट गया है, उसकी कुचाल प्यारी लगी है, कुचाल प्यारी लग रही है, मतलब जो षड्यंत्र हुआ है, जो राम जी ने और कौशल्या जी ने मिलके किया है, वही प्रिय लग रहा है। वह बगुली को हंसनी मानकर उसकी सराहना करने लगी है। सुनु मंथरा बात फुर तोरी, दहिनी आंख नित फर कई मोरी। कैकई ने कहा, मंथरा सुन, तेरी बात सत्य है, मेरी दाहिनी आंख फड़क रही है, मतलब तो सही बोल रही है। मैं प्रतिदिन रात को बुरे स्वप्न देखती हूं, किंतु अज्ञान वस्तु उससे कहती नहीं हूं।
काह करऊं सखी सूद सुभाऊ, दाहिन बामन जानऊ काऊ। अब जो है, अब जो स्वामी है वो दास से सलाह मांग रहा है। कैकेयी मंथरा से उपदेश ले रही है। कहा करऊ सखी सुख स्वभाव, सूद स्वभाव, दाहिन बामन जानऊ काऊ। क्या करूं, मेरा तो स्वभाव बड़ा सीधा है और मैं दाया बाया कुछ जानती नहीं हूं, तू ही बता मैं क्या करूं। अपने चलत न आजु लगी, अनबल काहुक कीन, कहीं अग एक ही बार मोही, देय दुसह दुख दिन। मैंने आज तक कभी किसी का बुरा नहीं किया, फिर ना जाने किस पाप से दैव ने मुझे इतना दुख दिया। नैहर जन्म भरब बरु जाई, नैहर जन्म भरब बरु जाई, जियत न कर बिसवती सेवकाई। अरे बस देव जियावत जाही, मरण नीक तेहि जीवन चाही। मैं भले ही नैहर जाकर वहीं जीवन बिता दूंगी, पर जीते जी मैं कौशल्या की चाकरी नहीं करूंगी। दैव जिसको शत्रु के वश में रखकर जिलाता है, उसके लिए तो जीने की अपेक्षा मरना ही भला है। दीन बचन कह बहुबुद्धि रानी, सुनि कुबरही तिय माया ठानी। असकस असकस कहो मानी मन ऊना, सुखु सुहागो तुम कहो दिन दूना। रानी ने बहुत प्रकार से दीन वचन कहे, उन्हें सुनकर कुबड़ी ने त्रिया चरित्र फैलाया। तुम मन में ग्लानि मानकर ऐसा क्यों कह रही हो? तुम्हारा सुख सुहाग दीन दुन दुना हो जाएगा, क्यों चिंता करती हो, सब सही हो जाएगा। जिसने तुम्हारी बुराई चाही वही परिणाम में यह बुराई भोगेगा। हे कैकेयी, मैंने जब से यह कुमत सुना है तब से मुझे नींद ना आई, भूख ना लगी। मैंने ज्योतियों से पूछा तो उन्होंने रेखा खींचकर कहा कि भरत राजा बनेंगे, भरत का ही राजा बनने का योग है, यह सत्य बात है। हे अब विश्वास दिलाने के लिए कि भाई ज्योतिष भी ऐसा बोल रहे, भरत ही राजा बनेंगे, इसलिए जो उपाय मैं तुझे बताऊंगी वो तू कर ले। ये मानकर कि भाई भरत का राजा बनना तो निश्चित है ग्रहों के अनुसार, तो क्या दिक्कत है। पर कूप तु बचन पर सकहूं, पूत पति त्यागी, कहसी मोर दुख देखी बड़ कसन करब हित लागी। मैं तेरे कहने से कुएं में गिर सकती हूँ, पुत्र और पति को भी छोड़ सकती हूँ, कैकेयी ने बोला। अब कैकेयी पूरी तरह से मंथरा के वश में, कैकेयी पूरी तरह से मंथरा के वश में, मैं तेरे कहने से कुएं में गिर सकती हूँ, पुत्र और पति को भी छोड़ सकती हूँ। जब तू मेरा बड़ा भारी दुख देखकर कुछ कहती है तो भला मैं अपने हित के लिए उसे क्यों न करूंगी, तू बता तो क्या करना है। कुबरी ने कैकेयी को कबूल करवाकर कपट रूप छुरी को अपने कठोर हृदय रूपी पत्थर पर टेया। रानी कैकेयी अपने निकट के दुख को कैसे नहीं देखती, देखने लगी और मंथरा बोली, हे कोमल, हे कोमल कैकई, तू बहुत कोमल है, सुनने में तो कोमल, लेकिन परिणाम, अब जो मैं उपाय बताऊंगी वो सुनने में कोमल है। कैकई भी कोमल है, लेकिन परिणाम कठोर हो सकता है। मानो वह शहद में घोलकर जहर जहर पिला रही हो। दासी कहती है, स्वामिनी, तुमने मुझको एक कथा सुनाई थी एक बार, तुमने तुम्हारे दो वरदान राजा के पास धरोहर है, आज उन्हें राजा से मांग लो। जब देवासुर युद्ध हुआ था तब उस समय कैकई ने दशरथ की सहायता की थी, युद्ध किया था दशरथ के मूर्छित हो जाने पर। और उस समय राजा दशरथ ने कैकई से कहा था कि वरदान मांग लो, दो वरदान। और तब कैकई ने कहा था कि नहीं, समय आने पे मांगूंगी। और आज मंथरा कहती है कि हे कैकई, तू दो वरदान मांग, राम को वनवास दो और सौत का सारा आनंद तुम ले लो। जो सौतन का आनंद है, मतलब कौशल्या का आनंद है, वो तुम ले लो, अर्थात तुम अपने बेटे को राजा बना दो। राजा राम की सौगंध खा ले तब वर मांगना। जब राजा राम की, क्योंकि राम की सौगंध खाकर वो पीछे नहीं हटेगा, इसलिए विवश कर दे राजा को कि वो तेरा तेरी बात मान ले, अपना वरदान मांग, जिससे वचन टलने ना पावे, क्योंकि राम की सौगंध खाने के बाद वचन नहीं टलेगा। आज की रात बीत गई तो काम बिगड़ जाएगा, कल सुबह तो उसका राज्याभिषेक होना है उस कपटी राम का, अपनी माता के साथ मिलकर जिसने ये कपट और छल किया है। बड़ कुघात करी पात किनी, कहे से कोप गृह जाहू, काजु सवारेहु सजग सबू, सहसा जनिपति आहू। पापनी मंथरा ने बड़ी बुरी घात लगाकर कहा, कोप भवन में चली जा रानी, सब काम बड़ी सावधानी से बनाना, राजा पर सहसा विश्वास ना कर लेना, उसे फंसाना, अपना भाव दिखाना और तब राम की सौगंध करवाकर अपनी बात मनवाना। रास्ता भी बता दिया मंथरा ने, पूरा मैप तैयार कर लिया था कैसे कैसे आगे बढ़ना है। कुबरही रानी प्राण प्रिय जानी, बार बार बुद्धि बखानी, तो ही समेहित ना मोर संसारा, बहे जात कई भैसी अधारा। अब कैकई को ने कह दिया कि भाई तेरे जैसा मेरा प्राण प्रिय कौन और मेरा सहारा कौन, तू ही सबसे बड़ी सहारे सहारा है। यदि विधाता कल मेरा मनोरथ पूरा कर दे तो हे सखी, मैं तुझे आंखों की पुतली बना लूंगी, तुझे आंखों की पुतली बना लूंगी। अगर मेरा बेटा भरत राजा बन गया और मैं माता रानी बन गई तो हे हे मंथरा, तू प्रधान दासी बन जाएगी, सारी दासियों की रानी मैं तुझे बना दूंगी, हेड बना दूंगी तुझे। अब दासी तो यही चाहती थी कि भाई मेरा भी कुछ हो।
स्वार्थ तो था, लेकिन पहले बोल रही थी मेरा कोई स्वार्थ नहीं था। विपत्ति बीज है, दासी वर्षा ऋतु है, कैकेयी की कुबुद्धि जमीन हो गई है, उसमें कपट रूपी जल पाकर अंकुर फूट निकला है। दोनों वरदान उस अंकुर के दो पत्ते हैं और अंत में इसके दुख रूपी फल होगा। दुख रूपी फल ही मिलेगा और क्या मिलेगा? जो ऐसे कर्म करेगा, ऐसा सोच रखेगा, उसे दुख रूपी फल ही प्राप्त होगा, भला और क्या प्राप्त होगा? यह विचार करने वाली बात। तो कैकेयी के जाल, कैकेयी मंथरा के जाल में फंस गई और कैकेयी ने फंसा लिया राजा दशरथ को और अपने दो वरदान मांग लिए। और जब दो वरदान मिल गए, जब दो वरदान मिल गए तो हो गया राम जी को चौदह वर्षों का वनवास। लेकिन अभी घटना बाकी है। भगवान वनवास की ओर चल देंगे, वन में जाएंगे, बड़े प्रसन्न मुद्रा में जाएंगे। राम कैसे वनवास निकलते हैं, राम का वनवास क्या है, प्रत्येक व्यक्ति के जीवन में ऐसा वनवास होना चाहिए, एक बार समझ में आना चाहिए राम का वनवास। और फिर शुरू हो जाएगी रामायण की आगे की घटना। कई बातें हैं जो सीखने के लिए हैं। ढूंढ लो, तुम्हारे मन में कोई मंथरा तो नहीं बैठी हुई। वो तो राम का राज्य था और राम अवतारी थे तो चल गया, मंथरा भी बच गई, कैकेयी भी बच गई, लेकिन पता नहीं कर्मों का फल किस रूप में आ जाए। पता नहीं कर्मों का फल जब आएगा तो शायद हम उसे संभाल नहीं पाएंगे। इसीलिए अपना ध्यान रखना चाहिए, अपने मन के अंदर बैठी हुई मंथरा का ध्यान रखना चाहिए। और कई बार हमारे आस पड़ोस वाले भी मंथरा बनकर हमें विचार देते हैं, कहीं हम मंथरा बनकर कोई अयोध्या खराब, अयोध्या को खत्म करने की कोशिश ना करें, परिवार फोड़ने की कोशिश ना करें, हम खुद मंथरा ना बन जाए कहीं। और कहीं कोई हमारा मित्र, पड़ोसी, नौकर, चाकर, कोई भी मंथरा बनकर हमें उपदेश देना शुरू कर दे, वह भी नहीं होना चाहिए। इन सारी बातों पर हमें विचार करना चाहिए और संगत विचारों पर नियंत्रण। अगर कैकेयी को अपने विचारों पर नियंत्रण होता, अगर कैकेयी को अपने थॉट प्रोसेस पे कंट्रोल होता तो शायद इन बातों से बच लेती। लेकिन जैसे जैसे मंथरा ने सीन दिखाया, मैंने बताया ना कि ये जो नेटवर्किंग मार्केट में जो लोग होते हैं वो सीन दिखाते हैं, भाई करोड़पति बन जाओगे, अरबपति बन जाओगे, अरबपति बन जाओगे, करोड़पति बन जाओगे। वैसे ही सीन दिखा दिया, सीन दिखा दिया। अब बेचारी कैकेयी को क्या पता कि मुझे तो विधवा के वस्त्र पहनकर जीवन जीना पड़ेगा। महारानी बनने की सोची थी लेकिन घर में ही भूमि पे सोना पड़ेगा।
पलंग छूट जाएगा, गद्दियां छूट जाएंगी, विधवा हो जाऊंगी। ये कैकेयी ने भला कब सोचा कि ऐसा भी होगा? और सबसे बड़ी बात, ये तो उसने सोचा ही नहीं कि भरत का क्या रिएक्शन होगा। जब पुत्र भरत आएगा तो वो कैसा व्यवहार करेगा, ये भी कैकेयी को नहीं पता, सोचा ही नहीं। मंथरा के जाल में फंस गई और चल पड़ी दशरथ को अपने जाल में फंसाने के लिए। मंथरा ने कैकेयी को फंसाया, कैकेयी अब दशरथ को, और सारी कहानी बिगड़ने वाली है। सारा <clears throat> कहानी तो वही होनी है जो है, लेकिन फिर भी हम उस परिस्थिति में अपने आप को देखें तो सब कुछ नकारात्मक घटनाएं घटने वाली हैं अयोध्या के अंदर। और जब अयोध्या में घट सकती है जहां राम रहते हैं, तो कहां नहीं घट सकती? जब अयोध्या में घट सकती है जहां राम रहते हैं, तो और कहां नहीं घट सकती? थोड़ा विचार करना चाहिए। इसलिए ध्यान रखो, कहीं आसपास मंथरा तो नहीं रहती। जरूरी नहीं है कि फीमेल के रूप में रहेगी, पुरुष के रूप में भी हो सकती है। कोई शकुनी तो नहीं रहता, और कहीं तुम्हारे मन में ही कोई मंथरा बैठी हो, कोई शकुनी बैठा हो, उनको भी कंट्रोल में रखो, नहीं तो बहुत बड़ी हानि होगी, बहुत दुर्गति हो सकती है। दुर्गति से बचिए। चलिए ठीक है, चलते हैं, अब समय काफी हो चुका है। आपके कमेंट्स, आपके कौन कौन आया है देख लेते हैं और फिर विराम देते हैं। विक्रम सिंह जी बहुत अभिनंदन है, Shankar Prasad ji most welcome, Babita Dhiman ji, Jagat Narayan ji, Pratap Bishnoi, Raju Pal, Yash Seth, Usha Srivastava, Bislal Bahadur Singh ji, Madhuri Kole, Vindeshwari Mishra, Santosh Devi, Ramesh Peshwani, Vinod Kumar Sood, Govind Prasad Neema, Saroj Sahu, Ajit Aparajit, Rakesh Kumar Sahu, Ram Niwas Meena, Bimla Shah, Smita Sawant ji, Savita Nayak ji, Brahmpal Kumar ji, Vishnuchandra Maurya, Balwant Singh Gohil, Yogendra Pandit, Jalaram Raika, Bharat Chhablani ji, Pintu Vaswa ji, Arjan Bhai Chauhan ji, Ramvilas ji, best friends, Ruplal Vishwakarma ji, Kalpana Bagde ji, Aridaman Singh ji, Ujjwal Chhetri, Dilip Vishwakarma, Gambhir Shah, Ganesh Pawar, Bhikhu Kushadiya, Pankaj Soni, A K Tyagi. स्वार्थ तो सबके मन में होता है, स्वार्थ के रूप में मंथरा होती है जी। ए के त्यागी, रामविलास जी, शर्मानंद पंडित, ज्योति दत्ता, कन्हई कुमार, रवीश सुंदर, संजय केदार, कमलेश खैरनर, अफंता <clears throat> प्रोडक्शन, राम सिंह कश्यप, सुभाष बगरिया, मनीष यादव, अरुण पाटिल, ए के भट्ट, गोविंद कुमार, पूनम सिंगला, जय श्री राम, रेणु शर्मा, वीरेंद्र मिश्रा, रविशंकर चौहान, कैलाश ध्यानी, कैलाश नीति सिन्हा जी, बहुत बहुत अभिनंदन है आप सभी का। Most welcome to all of you. ठीक है।
तो चलते हैं, विराम देते हैं और कल फिर अभी चर्चाएं आगे बढ़ेंगी, उन पर भी चर्चाएं, कई प्रकार के चर्चाएं आएंगे मानस के ऊपर, राम कथा के ऊपर। राम कथा में शिक्षा और प्रसंग दोनों ही हैं, तो दोनों पर हम मनन करते हुए, चिंतन करते हुए प्रसंगों के साथ आगे बढ़ते जाएंगे। तो बहुत बहुत आभार आप सभी का, जुड़े रहे, बने रहें। और बहुत जल्द जो है एक इंग्लिश चैनल, बहुत सारे लोग, lot of people were demanding about the English language channel. विचार नहीं बन रहा था पहले, क्योंकि काम करना पड़ता है चैनल को भी चलाने के लिए। तो इंग्लिश में व्याख्यान भी बहुत जल्दी शुरू होंगे, या तो एक अलग से चैनल ही इंग्लिश में शुरू होगा और फिर या फिर इसी चैनल के अंतर्गत इंग्लिश में भी विचार आने शुरू हो जाएंगे धीरे धीरे। लेकिन अभी तक यही निर्णय है कि एक अलग चैनल ही इंग्लिश के लिए शुरू किया जाएगा। ज्योतिष के लिए जो शुरू करना था उस पर विचार निश्चित नहीं हो पाए, इसलिए शुरू नहीं हुआ है। लेकिन अंग्रेजी में कई लोग कहते हैं कि सारी बातें जो आप समझाते हैं, योग शास्त्र, विवेक चूड़ामणि, उपनिषद, जितनी भी बातें आपने समझाई है, सांख्य दर्शन, योग दर्शन, वेदांत, इन सबको अगर अंग्रेजी में भी साथ में अगर किया जाए, बहुत पहले से लोग कह रहे थे, विचार नहीं बन रहा था, अभी भी पूरी तरह से फाइनल नहीं है, लेकिन फिर भी ऐसा विचार बन रहा है, प्रयास है कि एक अंग्रेजी चैनल भी जल्दी ही शुरू किया जाएगा। जुड़े रहे, बने रहे, उसका भी आप लाभ उठाए तो बहुत ही अच्छी बात होगी। चलिए, इसी के साथ आज के कार्यक्रम को विराम देते हैं और कल फिर मिलते हैं नौ बजे LIVE चर्चा में। बहुत बहुत अभिनंदन है आप सभी का।